नमस्कार, आप सभी का बहुत स्वागत है prime tv पर और आप देखना शुरू कर चुके हैं प्राइम डिबेट। मैं हूं नितिन कुमार। इन दिनों देश प्रदेश में एक नई समस्या उत्पन्न हो रही है और उस समस्या से जो आपसी सौहार्द है, आपसी भाईचारा है, वो काफ़ी हद तक समस्याओं के बीच आ चुका है। हम एक दूसरे के ऊपर शक की निगाहों से देखना शुरू कर चुके हैं और इससे ये साफ साबित हो रहा है कि कहीं ना कहीं एक दूसरे के बीच जो सौहार्द था, जो अपेक्षाएं थीं, वो सारी कहीं ना कहीं ख़त्म होती जा रही हैं। हम एक दूसरे को उन नज़र से नहीं देख रहे हैं जिस नज़र से पहले देखा करते थे। आज हम इसी विषय पर चर्चा करेंगे कि आखिर देश प्रदेश में ये समस्या क्यों इस तरह से बढ़ती जा रही है, जिसको लोग, जिसको हम और आप धार्मिक समस्या के रूप में कह रहे हैं, वो धर्म जिसकी पूजा करना, जिसकी पूजा पद्धति में शामिल होना हम सबकी राइट है, लेकिन उसके बावजूद ये समस्या इस तरह से खड़ी हो रही है या इसे इस तरह से खड़ा किया जा रहा है जो आने वाली पीढ़ी के लिए काफी समस्याएं पैदा कर सकता है, हमारे लिए भी समस्याएं पैदा कर रहा है। आज हम इसी विषय पर चर्चा करेंगे। बीते काफी दिनों से अजान, भजन, हनुमान चालीसा, माइक, लाउड स्पीकर, इन सबने देश प्रदेश में एक नई जगह बना ली है। ये लगातार उन मुद्दों को भड़काते जा रहे हैं जिससे देश प्रदेश में जो आपसी सौहार्द है वो खत्म होते जा रहा है। आखिर कौन है इनके पीछे? लगातार दिल्ली के जहांगीराबाद में जो आग उठी थी वो उत्तर प्रदेश के भी कई जगहों पर देखी गई। हालांकि उत्तर प्रदेश के कई जगहों पर इसका जो नज़ारा था वो दूसरी तरीके का था, लेकिन जाहिर सी बात है कि कहीं ना कहीं धर्म के नाम पर एक दूसरे को नीचा दिखाने की, एक दूसरे को झुकाने की या खुद को अव्वल बताने की कोशिश पूरी की पूरी की जा रही है, जो कि आने वाली पीढ़ियों के लिए, जो कि हमारे और आपके लिए, जो कि मौजूदा समय के लिए काफी समस्याओं भरा है। मौजूदा समय में देश प्रदेश में कई सारी प्रमुख समस्याएं हैं, जिसमें कोविड है, कोविड की नई लहर है, बेरोजगारी है, अर्थव्यवस्था है, महंगाई है, कई सारी समस्याएं लगातार खड़ी हैं, लेकिन हम और आप उन समस्याओं पर चर्चा नहीं कर पा रहे हैं। हम और आप अगर समस्या कर रहे हैं तो आ, उन चर्चाओं पर जिस पर कहीं ना कहीं धर्म का ठप्पा लग चुका है। आखिर कौन है इन मुद्दों के पीछे? क्या कोई राजनीतिक दल या लगभग सभी राजनीतिक दल? क्योंकि लगातार इस मुद्दे को लेकर के राजनीति करी जा रही है, जो कि समाज में एक नया विघटन, एक विघटन की समस्या खड़ी कर रही है। कोई हनुमान जी की जाति बताने में लगा हुआ है, तो कोई इस बात को बताने में लगा हुआ है कि अगर अजान लाउडस्पीकर से बजाई जाएगी तो उसी दौरान हम हनुमान चालीसा भी लाउडस्पीकर के जरिए बजाएंगे और बजाया भी जा रहा है। यह समस्या लगातार बीते काफी दिनों से देश प्रदेश में चल रही है। उत्तर प्रदेश में भी आ, लगातार इसको लेकर के अलग अलग जिलों में, पहले अलीगढ़ में देखा गया कि किस तरह से लोगों ने वहां पर हनुमान चालीसा लाउडस्पीकर पे बजाया, उसके बाद बनारस में देखने को मिला, कई अन्य जिलों में भी इस तरह की चीजें निकलकर सामने आई। दिल्ली में इन्हीं मुद्दों को लेकर के दंगे भड़क गए। महाराष्ट्र में क्या हुआ और किस चीज का अल्टीमेटम दिया गया है ये सबको पता है। ये भी कहा गया है कि अगर तीन मई तक मस्जिदों से लाउडस्पीकर नहीं हटाए गए तो महाराष्ट्र के मानसा के नेता, उनके कार्यकर्ता जबरन लाउडस्पीकर्स को हटाएंगे। देखना ये होगा कि तीन मई तक क्या होता है। अल्टीमेटम दिया गया है, लेकिन उसकी जो आग है वो अब पूरे देश प्रदेश में फैलती जा रही है और इससे कहीं ना कहीं आपसी सौहार्द बिगड़ता जा रहा है। हम एक दूसरे को शक की निगाह से देखने लगे हैं, हमारे बीच वो भाईचारा नहीं बचा है। और इन सबके बीच जो उत्तर प्रदेश की सरकार है वो काफी अलर्ट मोड पर है, क्योंकि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ नहीं चाहते हैं कि वो आग थोड़ी भी इधर उत्तर प्रदेश में आए, समस्याएं खड़ी होएं, लोगों के बीच सौहार्द बिगड़े, लोगों के बीच एक दूसरे के लिए नफरत पैदा होए, क्योंकि लगातार इस तरह की समस्याएं बढ़ती जा रही थी। और उसी के बीच मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने एक अहम फैसला ये लिया है कि अगर किसी भी तरह का कोई भी जुलूस या किसी भी तरह की कोई शोभा यात्रा किसी भी धर्म के लोग को निकालनी है तो उसे पहले सरकार से परमिशन लेनी पड़ेगी, सरकार से ऑर्डर लेना पड़ेगा, उसके बाद ही इस तरह की चीजें होंगी। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की तरफ से यह भी कहा गया है कि सभी को हक है कि उन वो अपनी पूजा पद्धति के अनुसार धर्म की पूजा करें, भगवान की पूजा करें, उनके अपने जो भी ईश्वर हैं, अल्लाह हैं, उनकी पूजा करें, उनकी प्रार्थना करें, लेकिन उससे किसी और को कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अगर लाउडस्पीकर का इस्तेमाल, माइक का इस्तेमाल किया जा रहा है तो उसके साउंड में वो डेसिबल होना चाहिए जो कि सिर्फ उस धार्मिक स्थल के अंदर ही हो, बाहर तक उसकी आवाज ना आए, ताकि किसी को उसको लेकर के समस्या खड़ी हो। मुख्यमंत्री लगातार सजग हैं, लगातार मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की तरफ से आदेश दिए जा रहे हैं और अधिकारियों को यह हिदायत दी जा रही है कि आने वाला जो समय है उसमें कई सारे प्रमुख त्यौहार हैं, जिसमें अभी देखा जाए तो रमजान चल रहा है, ईद आएगी, अक्षय तृतीया आने वाली है, कई सारे प्रमुख त्यौहार हैं जिससे कहीं ना कहीं जो बाजार हैं वहां पर भीड़ काफी होती है। ऐसे में साफ तौर पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की तरफ से अधिकारियों को हिदायत दी गई है, आदेश दिया गया है कि जो समस्याएं दूसरे प्रदेशों में बड़े पैमाने पर फैली हैं, जिन समस्याओं ने दिल्ली के जहांगीराबाद में दंगे करवा दिए, वैसी समस्याएं उत्तर प्रदेश में खड़ी ना हो। अधिकारी सजग रहें, अधिकारी पेट्रोलिंग करें, अधिकारी जो धर्म गुरु हैं उनके साथ बैठकें करें, शांति का माहौल रखें, एक दूसरे से भाईचारा बनाने की कोशिश करें या एक दूसरे के बीच सामंजस्य बैठवाने का प्रयास करें, रात्रि विश्राम करें। छुट्टियां भी रद्द कर दी गई हैं। तो साफ तौर पर कहीं ना कहीं उत्तर प्रदेश की सरकार इस बात को जान रही है कि जो आग दिल्ली से भड़की हुई थी वो धीरे धीरे उत्तर प्रदेश आ सकती है। लेकिन साफ तौर पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने यह आदेश दे दिया है कि अगर किसी को भी इस तरह का कोई भी कार्यक्रम यानी जुलूस और शोभा यात्रा निकालनी है तो पहले सरकार से परमिशन लेनी पड़ेगी, प्रशासन से परमिशन लेनी पड़ेगी। इसके अलावा एक और प्रमुख आदेश मुख्यमंत्री की तरफ से दिया गया है। उन्होंने ये कहा है कि जो नए धार्मिक स्थल हैं अगर वहां पर लाउड स्पीकर या माइक लगाना है तो पहले उसकी भी परमिशन लेनी बहुत जरूरी है। तो कई सारे प्रमुख आदेश, पहला तो ये कि आदेश लेना पड़ेगा शोभा यात्रा या फिर किसी भी तरह से जुलूस अगर निकल रहा है तो उसके लिए। इसके अलावा अगर लाउड स्पीकर या माइक का इस्तेमाल किया जा रहा है तो उसका जो ऑडियो डेसिबल है वो कंट्रोल होना चाहिए, वो उस धार्मिक स्थल से बाहर ना आए आवाज। इसके अलावा किसी नई जगहों पर, मतलब किसी नए धार्मिक स्थल पर माइक या लाउड स्पीकर तब तक नहीं लगेगा जब तक परमिशन नहीं मिल जाएगी। तो ये सारे प्रमुख आदेश जो हैं वो मुख्यमंत्री की तरफ से इसीलिए दिए गए हैं ताकि आने वाले दिनों में जो दिल्ली जैसी समस्याएं दिल्ली के जहांगीराबाद में खड़ी हो गई थी, दंगे हो गए थे, उसकी आग उत्तर प्रदेश तक ना पहुंचे। फिलहाल आज हम इसी मुद्दे पर चर्चा करेंगे, लेकिन यहां पर यह जान लेना बहुत जरूरी है कि आखिर इस तरह की समस्याएं क्यों खड़ी हो रही थी, क्यों उत्तर प्रदेश के चुनाव के बाद ही इस तरह की समस्याएं देश प्रदेश में खड़ी हुई, क्यों इस तरह का माहौल बनाया गया जिससे लगातार समस्याएं बड़ी होती जा रही थी और एक दूसरे के बीच जो विघटन की समस्या थी, जो सौहार्द बिगड़ रहा था, आखिर कौन लोग थे उसके पीछे, कौन वो लोग हैं जो इस मंशा से काम कर रहे थे कि आपसी सौहार्द बिगड़ सके। फिलहाल आप एक रिपोर्ट देखिए और उसके बाद मैं इस चर्चा को शुरू करूंगा और जानने की कोशिश करूंगा कि आखिर आज इस मुद्दे पर जिस पर हम चर्चा कर रहे हैं ये हमारे और आपके लिए कितना अहम है और इस समस्या के पीछे कौन था। एक रिपोर्ट देखिए।
दूसरे कार्यकाल में कानून व्यवस्था को बनाए रखने के मकसद से सूबे के मुखिया योगी आदित्यनाथ ने अपराधों पर लगाम लगाने के लिए ये साफ कर दिया था कि उत्तर प्रदेश में अब अपराधी बख्शे नहीं जाएंगे। बीते दिनों दिल्ली में हुए दंगे और यूपी में उसकी आग को फैलता देखकर सीएम योगी ने आदेश जारी करते हुए कहा, अब शोभा यात्रा या किसी भी जुलूस को निकालने से पहले आयोजकों को शांति सौहार्द कायम रखने के संबंध में शपथ पत्र दिया जाएगा।
सी एम योगी आदित्यनाथ ने आदेश जारी करते हुए कहा कि सिर्फ उन्हीं धार्मिक जुलूसों को अनुमति दी जाएगी जो पारंपरिक हों और नए आयोजनों को अनावश्यक अनुमति न दी जाए। आपको बता दें कि रामनवमी के मौके पर देश के कई राज्यों में हिंसा की घटनाएं सामने आई थी। वहीं हनुमान जयंती के अवसर पर भी दिल्ली के जहांगीरपुर में धार्मिक जुलूस के दौरान हिंदू और मुस्लिम में हिंसा के मामले सामने आए हैं। हालांकि उत्तर प्रदेश में अभी तक ऐसी स्थिति बनी नहीं है, लेकिन राज्य सरकार ने एहतियातन ये कदम उठाया है, जबकि महाराष्ट्र सरकार ने भी प्रदेश में शांति बनाए रखने के लिए सोमवार को एक बड़ा फैसला लिया था। इसके तहत अब धार्मिक स्थलों पर लाउडस्पीकर लगाने से पहले राज्य सरकार से इसकी अनुमति लेना अनिवार्य कर दिया गया है। जो बिना अनुमति इसे बजाएगा उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। Desk report, Prime T V.
तो उत्तर प्रदेश की सरकार लगातार सख्त है ताकि किसी भी प्रकार से कोई समस्या उत्तर प्रदेश में ना खड़ी होए और आने वाले दिनों के लिए भी अधिकारियों को हिदायत दी गई है। ये कहा गया है कि आने वाले दिनों में अगर किसी भी धार्मिक स्थल पर किसी को माइक या लाउड स्पीकर का प्रयोग करना है, लगाना है, तो उसके लिए पहले सरकारी परमिशन लेनी जरूरी है। लेकिन इन सारी समस्याओं के पीछे आखिर कौन लोग थे, कौन लगातार इस तरह की समस्याओं को खड़ा करने की कोशिश कर रहे थे, हम उसी पर आज चर्चा करेंगे। फिलहाल हमारे साथ जो मेहमान है वो सभी जुड़ गए हैं। हमारे साथ इस वक्त पवन श्रीवास्तव जी वरिष्ठ पत्रकार के रूप में जुड़े हुए हैं। इसके अलावा आरिफ महमूद हमारे साथ आर एल डी के प्रवक्ता जुड़े हुए हैं, चंद्रेश कुमार सिंह हमारे साथ कांग्रेस से जुड़े हुए हैं और इसके अलावा अनुराग मिश्रा हमारे साथ आम आदमी पार्टी से जुड़े हुए हैं। बीजेपी से दिवाकर जी अभी से थोड़ी देर में हमारे साथ जुड़ने वाले हैं। फिलहाल मैं अपनी डिबेट को शुरू करूंगा। और सबसे पहले पवन जी, मैं आप ही के पास आऊंगा। आज एक अहम फैसला उत्तर प्रदेश की सरकार ने दिया है मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की तरफ से कि धार्मिक स्थलों पर अगर लाउड स्पीकर या माइक का इस्तेमाल करना है तो पहले उसकी अनुमति ली जाए, अगर शोभा यात्रा, अगर जुलूस निकालना है तो पहले उसकी अनुमति ली जाए। ये तो एक फैसला हो गया, लेकिन आपको क्या लगता है कि दिल्ली के जहांगीराबाद की जो आग है या उत्तर प्रदेश के कुछ अलग अलग जिलों में जो चीज़ें देखने को मिली कि अजान के समय पे हनुमान चालीसा बजाई जा रही थी लाउड स्पीकर के जरिए, इस तरह की चीज़ें कौन खड़ा कर रहा था, कौन इन समस्याओं को उत्पन्न करने की कोशिश कर रहा था, कौन आपसी सौहार्द बिगाड़ने की कोशिश कर रहा था?
नितिन जी, ये सत्य है, किसी भी जनता को, किसी प्रदेश को चलाने के लिए कानून व्यवस्था बहुत अच्छा होना चाहिए और कानून व्यवस्था किस तरह से चलाया जाता है इसका उदाहरण है दिल्ली भी है और आपका उत्तर प्रदेश भी है। हम किसी की तुलना नहीं कर रहे, लेकिन जो सच्चाई है, अभी जो आदित्यनाथ योगी जी ने जो निर्णय लिया है, हमें तो जो अपने हम लोग अपने विचार से देख रहे हैं, इसका सभी को सम्मान करना चाहिए और सभी धर्म को इसको एक्सेप्ट करते हुए पालन करना चाहिए। लेकिन कहीं ना कहीं फिर धर्म की आड़ में लोग राजनीति करते दिखाई पड़ेंगे, ये भी सच्चाई है। और धर्म की आड़ में राजनीति करते हैं तो इससे देश का और प्रदेश का ही नुकसान होना है, इससे देश और प्रदेश का ही नुकसान होना है। तो उचित तो यही है कि अब और जो पहले की राजनीति होती थी, जिसपे योगी आदित्यनाथ ने जिस पे रोक लगाया, उस पे लोगों को पालन करते हुए इनका जो है साथ देना चाहिए। और एक बहुत अच्छा निर्णय लिया गया है, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन ये एक सीधा सीधा उदाहरण भी है कि जो हम लोग अभी दंगे हम लोगों ने दिल्ली में देखे हैं, दिल्ली में जो दंगा देखा है हम लोगों ने, और उत्तर प्रदेश में भी हम लोगों ने दोनों का अगर हम लोग तुलना करें तो उत्तर प्रदेश में कहीं भी दंगा सुनने को ना देखने को मिला है। तो ये एक चीज़ है कि राज जो करता है, जो कानून व्यवस्था पे जिसका नियंत्रण है, वो किस कदर है, वो क्या चाहता है, किस स्तर से चाहता है, तो ये सब जनता अपने आप सही रहती है। ये इसका साक्षात उदाहरण है।
आपको क्या लगता है कि दिल्ली में कहीं ना कहीं ये सारी चीजें सरकार के काबू में नहीं थी, आम आदमी पार्टी की सरकार के काबू में नहीं थी, मुख्यमंत्री के काबू में नहीं थी, और इसी वजह से ये समस्याएं खड़ी हुई?
नितिन जी, इसमें कोई दो राय नहीं है, ये साक्षात है और सबको मालूम है, जग जाहिर है। अगर हम परिवार को चला सकते हैं तो गार्जियन के ऊपर उंगली नहीं उठाई जा सकती, लेकिन अगर परिवार में हमारे चार लोग हमारे परिवार में रहते हैं और अगर आपसी रंजिश, आपसी छोट लड़ाई झगड़े होते हैं, तो इस पर कहीं ना कहीं इसका जो है जिम्मेदारी, जिम्मेदार जो होता है व्यक्ति, वो मुखिया होता है। और उस मुखिया का तात्पर्य हम यहाँ पे माननीय मुख्यमंत्री से जोड़ना चाहेंगे, चाहे वो दिल्ली हो चाहे उत्तर प्रदेश हो। तो कहीं ना कहीं दिल्ली इस पे जो है अपना जो मुखियागिरी थी वो चला नहीं पाया, इसमें कोई दो राय नहीं है, ये सच है।
ठीक है, ठीक है। अनुराग मिश्रा हमारे साथ आम आदमी पार्टी से जुड़े हुए हैं। अनुराग जी, आ, सवाल आपसे ही है, क्योंकि आज उत्तर प्रदेश की सरकार ने, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने जो फैसला लिया है, अगर आप लोगों ने दिल्ली के लिए वो फैसला लिया होता तो शायद दिल्ली के जहांगीराबाद में ये सारी समस्याएं नहीं खड़ी होती। आप इस फैसले को कैस किस नज़र से देखते हैं? और पवन जी ने जिस बात को कहा है कि सरकार चलाने का जो तरीका है वो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को पता है, आम आदमी पार्टी को वो बात नहीं पता थी और इसी वजह से ये समस्याएं वहां खड़ी हुई हैं।
का प्रतिनिधित्व पवन जी बखूबी अच्छे, और मैं आपको बहुत स्पष्टता के साथ बता दूं कि आज पूरे देश में सबको जग जाहिर है, सबको मालूम है।
जी
अभी जहांगीर पुरी का जो मामला चल रहा है, जो अभी दंगे की बात आ रही है, उसमें जो मास्टरमाइंड था वो सबको पता चल गया है कि भारतीय जनता पार्टी के आदमी थे। आज जब भी हम हमारी भारत की जो संस्कृति रही है, हम सर्वे भवन्तु सुखिनः की बात करने वाले लोग हैं, वसुधैव कुटुंबकम की बात करने वाले लोग हैं, भाईचारे की बात करने वाले लोग हैं।
अच्छा।
आप सबको पता है कि भारतीय जनता पार्टी के शासनकाल में भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता करते क्या हैं। ये पूरी तरीके से गुंडों को संरक्षण देते हैं। मुझे अच्छा लगता है कि पवन जी अगर निष्पक्षता के साथ अगर विश्लेषण करते तो ये बताते कि माननीय मुख्यमंत्री जी के यहाँ जब दंगा करने के लोग जाते हैं, भारतीय जनता पार्टी के लोग उनको बुला करके बिना अनुमति लिए मुख्यमंत्री जी के यहाँ जा करके जिस तरीके से दंगा हुआ, पूरा वीडियो सामने आया था, उनको माला पहना करके उनका स्वागत किया जाता है भारतीय जनता पार्टी के द्वारा। अभी दस अप्रैल को संत के चोले में पहन करके कुछ अराजक तत्व जिस तरह के से खुलेआम ये कह रहे थे कि महिलाओं के साथ रेप कर की बात कर रहे थे कि हम एक धर्म विशेष के महिलाओं के साथ रेप करने की बात।
नहीं तो उनके ऊपर कार्रवाई तो करी गई ना यूपी सरकार की तरफ से।
अरे क्या बात कर रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी के सांसद उनको सम्मानित कर रहे हैं, माला पहना रहे हैं। तो भारतीय जनता पार्टी गुंडों को संरक्षण देने वाली पार्टी है। और आज आप किसी भी गांव के पूरब से लेकर पश्चिम तक उत्तर प्रदेश के किसी के गांव के व्हाट्सएप ग्रुप को अगर आप खोल लीजिए या जुड़ जाइए तो आप देखेंगे कि सुबह सुबह जो है सात बजे से लेकर के सुबह आंख खोलेंगे आप ना, तब से लेकर के देर रात तक भाजपा I T cell के द्वारा नफरत भरे जो मैसेज तैयार किए जाते हैं वो एक तरफ से वो उत्तर प्रदेश के पूरब से लेकर पश्चिम तक सारे चीजें फैलाई जाती हैं।
दिवाकर जी सुनिएगा इन सारी बातों को।
बाकायदा इनको ट्रेनिंग दी गई रहती है। बेतुके तर्क के साथ जो है व्हाट्सएप पे इस तरह के मैसेज जो धार्मिक नफरत फैलाने वाले मैसेज हैं वो भेजे जाते हैं। कौन नहीं जानता है कि हमारे यहाँ रामचरित मानस पाठ जब होता है तो चौबीस घंटे का रामचरित मानस पाठ हम लोग लाउड स्पीकर लगा करके बहुत प्रेम से उसको करते हैं। कौन नहीं जानता है कि आज की ये समस्या नहीं है, सभी हमेशा जानते हैं कि जो जिस धर्म को मानने वाले लोग हैं अपने अपनी पूजा पद्धति के अनुसार अपनी अपनी पूजा कर रहे हैं, उसका सम्मान है, उसमें कहने की बात क्या है। और जहां भी धार्मिक कार्यक्रम होते हैं हम सुंदरकांड पाठ का आयोजन करते हैं, रामचरित मानस का।
तो आप मानते हैं क्या पवन पवन जी की पवन जी ने जिस तरह बात को कहा अनुराग भाई कि आ, दिल्ली सरकार का फेल्योर है इस पूरे मामले पर, और
तो दिल्ली सरकार का कहां से फेल्योर है? दिल्ली सरकार का कहां से फेल्योर है? दिल्ली सरकार तो शिक्षा की बात करती है, दिल्ली सरकार के पास पुलिस है ही नहीं है।
हाँ, अच्छा,
पुलिस तो उनके पास है, कानून व्यवस्था उनके पास है, उन्हीं के लोग हैं, पुलिस खड़ी रहती है और उसी के सामने भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता आते हैं, बल्कि पुलिस की गाड़ी में बैठ करके आते हैं। आप देखिए ना, मुख्यमंत्री जी के ऊपर जब हमला हुआ तो पुलिस की गाड़ी में बैठ करके आए लोग, उसका भी वीडियो जारी हुआ था।
ठीक है,
क्या कहेंगे इस बात को लेकर के?
ठीक है, ठीक,
तो ये बहुत ये बहुत आश्चर्य की बात लगती है कि मैंने इस तरीके से आप बात कर रहे हैं। हम तो हम तो सीधे कहते हैं कि हमारी, हमने बता भी दिया है कि हम कट्टर देशभक्त की देशभक्ति और कट्टर ईमानदारी और साथ में इंसानियत और भाईचारा, ये हमारी विचारधारा है।
हम्म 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 हम्म
हम लोगों की जो रोजमर्रा की जरूरतें हैं उसकी बात करते हैं।
हम्म
आप महंगाई की बात करना नहीं चाहते, आप पेट्रोल डीजल की बढ़ती कीमतों पर बात करना नहीं चाहते, आप रोजगार की बात करना नहीं चाहते, तो आप कभी अजान ले आएंगे, कभी आप कहेंगे कि लाउड स्पीकर लगाएंगे, हनुमान चालीसा पढ़ेंगे, तो ये सब चीजें नहीं, ये तो भारतीय जनता पार्टी के लोग खड़े कर रहे हैं, यही विमर्श पैदा करते हैं।
हम्म नहीं तो ये मुद्दे भी तो आप ही लोग की तरफ से खड़े किए जा रहे हैं ना, हम लोग थोड़ी ना उन मुद्दों को खड़ा कर रहे हैं। हाँ, अब ठीक है,
हम तो हम तो आज भी हम तो आज के दिन भी हम बोल रहे हैं कि हम शिक्षा की बात करते हैं, हम रोजगार की बात करते हैं, बिजली की बात करते हैं।
ठीक है, ठीक है अनुराग जी, मैं आता हूँ फिर लौट करके आपके पास। ठीक है, मैं आता हूँ आपके पास। आरिफ महमूद हमारे साथ आर एल डी से जुड़े हुए। आरिफ भाई, आज उत्तर प्रदेश की सरकार ने जो फैसला लिया है, आप इस फैसले से कितना सहमत हैं? और दिल्ली में जो हुआ, क्या आपको लगता है कि वहां पर कहीं ना कहीं अगर इस तरह के फैसले दिल्ली की सरकार पहले ले लेती तो शायद ये सारी चीजें वहां पर नहीं होती?
देखिए नितिन भाई, मैं तो पहले उत्तर प्रदेश की बात करूंगा, फिर दिल्ली के बारे में भी मैं आपसे बात करूंगा।
हम्म हाँ जी,
देखिए, उत्तर प्रदेश में आज योगी जी ने जो फैसला लिया है, ये बहुत अच्छा फैसला योगी जी ने लिया है।
हाँ। हम्म
ये सरकार चला रहे हैं उत्तर प्रदेश के अंदर, और ये फैसला ये धर्म ये धर्म और ये जात के बारे में ये पहले से लेना चाहिए था फैसला,
हम्म हम्म
मगर अब ये फैसला बाद में लिया जा रहा है। कोई बात नहीं, देर आए दुरुस्त आए, मगर आज उत्तर प्रदेश के अंदर हिंसा पर काबू पाने की बात अगर मुख्यमंत्री जी कर रहे हैं तो हम सब उनका स्वागत करते हैं विपक्ष के नाते, और उत्तर प्रदेश के अंदर जनता भी इस फैसले का स्वागत कर रही है।
हम्म हम्म हाँ, ठीक है।
मगर आपने दिल्ली के बारे में जो कहा, आप अभी ब्रीफ कर रहे थे, तो आपको उस ब्रीफ करने में पहले ये कहना चाहिए कि उत्तर प्रदेश में योगी जी ने तो बहुत अच्छा फैसला लिया, मगर दिल्ली के पुलिस को भी योगी जी से सीख ले लेना चाहिए था कि उत्तर प्रदेश में गृह मंत्रालय भी योगी जी के पास है और वहां पर आम आदमी पार्टी के पास पुलिस नहीं है, तो वहां की सरकार को आप दोष क्यों दे रहे हैं?
हम्म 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 जी।
आप ये कहिए सीधी सीधी कि वहां पर केंद्र शासित पुलिस है वहां पर।
नहीं, मैंने नहीं कहा ना, मैंने नहीं कहा, पवन श्रीवास्तव जी बैठे हुए सीनियर जर्नलिस्ट, उन्होंने इस बात को कहा है कि दिल्ली की सरकार का फेल्योर है वहां पर।
नहीं, दिल्ली की सरकार का, आपने भी पहले दिल्ली की सरकार की बात की थी, मगर दिल्ली का सरकार का कोई फेलियर नहीं है।
हम्म
आज मैं मैं देखिए आम आदमी पार्टी कोई प्रवक्ता नहीं हूँ, मगर सत्यता मुझे कहने में कोई गुरेज नहीं है कि आम आदमी पार्टी के केजरीवाल जी ने कहा था कि आप मुझे पुलिस दे दो और आप देख लो दिल्ली में अपराध होता है या नहीं होता है।
हम्म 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 अच्छा, आपको क्या लगता है कि ये हो क्यों रहा है? अगर दिल्ली की बात करें या कहीं की बात करें, हो क्यों रहा है, क्या कारण हो सकता है?
देखिए हो हो इसलिए रहा है उत्तर नहीं नहीं आप ये बताइए उत्तर प्रदेश के अंदर आज क्यों नहीं हो रहा है?
अब तो कहीं चुनाव भी नहीं है शायद।
उत्तर प्रदेश के अंदर हिंदू और मुसलमान भाई ठीक है, आपस में लोगों के अंदर थोड़ी बहुत कुछ भी कटुता रही होगी, मगर आज इस फैसले से फिर एक होकर के खड़े हो रहे हैं हिंदू और मुसलमान।
हम्म
तो ये वहां की पुलिस की फेलियर, अगर पुलिस ये पहले से कदम उठाती तो ये होता ही ना वहां दिल्ली में।
हम्म हम्म
आप मध्य प्रदेश में आप चले जाइए, बुलडोजर मामा जी हैं, उनको तो यही नहीं पता चलता कि मुझे कहाँ पे बुलडोजर चलाना चाहिए कहाँ पे नहीं चलाना चाहिए, कौन गरीब है कौन अमीर है कौन अपराधी है, उनको तो यही नहीं पता।
हम्म
उनका तो सिर्फ बुलडोजर चल रहा है, जिसको चाहो गिराते चले जाओ।
हम्म
तो ये अगर वहां पर अपराध को बढ़ावा दे रही है मध्य प्रदेश में तो ये भारतीय जनता पार्टी की सरकार दे रही है। दिल्ली में अगर कोई बढ़ावा दे रहे हैं तो ये केंद्र की सरकार कर रही है। क्यों नहीं पुलिस को अपने कब्जे में ले रही, क्यों नहीं पुलिस को आप निर्देश दे रहे हैं अगर वहां पे केंद्र शासित पुलिस है तो?
ठीक है, ठीक है, ठीक है आरिफ भाई, ठीक है,
उत्तर प्रदेश के अंदर तो योगी जी ने अच्छा फैसला लिया, हम योगी जी का स्वागत करते हैं इस फैसले में।
ठीक ठीक ठीक, मैं आता हूँ, मैं आता हूँ चंद्रेश।
और और एक चीज और है नितिन भाई, देखिए मैं निष्पक्ष होकर नहीं नहीं मैं निष्पक्ष होकर के मैं बोल रहा हूँ कि यहाँ पर योगी जी के इस फैसले का स्वागत मुसलमान भी कर रहा है और मुसलमानों को करना भी चाहिए।
हाँ, थोड़ा जल्दी से जी। हाँ। हम्म
हिंदू और मुसलमान भाइयों को मिल करके चलना चाहिए, किसी भी तरीके की कोई आपस में हिंसा की बात नहीं होनी चाहिए और आपस में मिल करके यहाँ पर जैसे रहना, इस फैसले से रहे ये लोग।
हम्म ठीक है, ठीक ठीक है, ठीक है, ठीक है। चंद्रेश कुमार सिंह हमारे साथ कांग्रेस से जुड़े हुए। चंद्रेश जी, आप इस फैसले को कैसे देखते हैं, किस नजर से देख रहे हैं, और दिल्ली में जो चीजें हुई आपको क्या लगता है कि वहां पर कमी किसकी रही है?
स्वतंत्र भारत के इतिहास में पहली बार हम सुन रहे हैं कि किसी लोकतांत्रिक रूप से चुना हुआ मुख्यमंत्री धार्मिक प्रतिबंध लगाने की घोषणा कर रहा है और देश की जनता,
हम्म हम्म अच्छा। हम्म आपके बाकी साथी समर्थन कर रहे थे इस बात का।
मीडिया या दूसरे लोग, सुनिए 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 बात पूरी सुन लीजिए।
जी। हाँ।
मैंने कहा स्वतंत्र भारत के इतिहास में पहली बार भारतीय जनता पार्टी ने ऐसा माहौल देश में खड़ा किया कि लोगों को धार्मिक प्रतिबंध पर विचार करना पड़ रहा है।
हाँ। हम्म हम्म
पचास पचपन साल कांग्रेस की हुकूमत रही,
हम्म
ऐसा समय नहीं आया कि देश में कभी धार्मिक प्रतिबंध लगे।
हम्म
आज भारतीय जनता पार्टी ने मात्र मोदी की सात साल की सरकार ने देश को इस स्थिति में लेकर चली गई, क्योंकि ये नफरत की राजनीति करते हैं।
हम्म हम्म
इनकी राजनीतिक उत्पत्ति ही नफरत से हुई है।
हम्म
ये मंच पर सभा में आकर जिन्ना को गाली देंगे और जब सरकार बनाने का मौका मिलेगा तो उसी जिन्ना के साथ सरकार बना लेंगे।
हम्म ठीक है।
भारतीय जनता पार्टी के नेताओं ने राजनीतिक मंसूबे को साधने के लिए लगातार देश और प्रदेश में सांप्रदायिक बयानबाजियां की, जिसका परिणाम हमने देखा कि कई जगहों पे भाजपा के समर्थक या भाजपा के विरोधियों ने हिंसा को जन्म दिया।
हम्म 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 हम्म
इसकी जितनी भी निंदा की जाए कम है, चाहे वो उस पक्ष से हो या इस पक्ष से।
हम्म ठीक है। हम्म
दोनों पक्ष में अच्छे लोग हैं, दोनों पक्ष में बुरे लोग हैं और ये बुरे बुरे लोगों के द्वारा फैलाया गया एक कृत्य है जिसकी प्रशंसा नहीं की जा सकती।
हम्म ठीक है।
सबसे पहले तो मैं केंद्र सरकार से मांग करता हूं कि देश के अंदर जो इस प्रकार के दंगे हुए हैं, एन आई ए को गठित करके और तुरंत इसकी जांच कराई जाए, दोषियों को सख्त से सख्त सजा देने का कार्य किया जाए।
हम्म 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 हम्म
पूरे देश के अंदर जो दंगा हुआ उसमें भारतीय जनता पार्टी का काला चिट्ठा सामने आ गया और ये पता चला कि इन दंगों में भाजपा और आर एस एस के कार्यकर्ताओं का हाथ था।
हम्म हम्म
योगी आदित्यनाथ जी ने यह फैसला भाजपा के मुंह पर लगे हुए कालिख को धोने के लिए किया।
तो एक तरफ आप कह रहे हैं कि इसमें भाजपा वाले शामिल हैं, दूसरी तरफ आप कह रहे हैं एन आई ए इसकी जांच भी करे।
माननीय योगी जी को मैं तो कह रहा हूं कि भाई जांच कराइए, हिम्मत है तो। आप क्यों नहीं जांच करा रहे हैं?
हाँ, तो जब आप खुद बता रहे हैं कि इसमें भाजपा शामिल है तो जांच का क्या होगा फिर?
इस तो मैं तो वही तो कह रहा हूं कि भाजपा शामिल है इसलिए तो भाजपा जांच नहीं करा रही है, अन्यथा दंगों की जांच कराकर दंगाइयों को जेल भेजिए, उनका जगह जेल में है, बाहर नहीं है।
हम्म हम्म ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, हाँ हाँ हम्म
दूसरी चीज दूसरी चीज एक और जोड़ लीजिए, दिल्ली की जहां तक बात है, दिल्ली में विधानसभा चुनाव से पहले भी दंगे शुरू हो जाते हैं, दिल्ली में स्थानीय निकाय के चुनाव होने, एम सी डी के चुनाव होने हैं, दंगे शुरू हो जाते हैं।
हम्म हम्म
दिल्ली पुलिस गृह मंत्रालय के अधीन है, वहां पर कमिश्नरेट सिस्टम है।
हम्म हम्म
दिल्ली पुलिस और दिल्ली प्रशासन, गृह मंत्रालय क्या कर रहा था, राज्यपाल की भूमिका उसमें क्या थी? देखिए एक बात स्पष्ट कर दें, तीस बत्तीस साल हमारा भी उम्र हुआ, हमें भी इतना तो अनुभव है, यदि एक थानादार चाह ले तो उसके हलके में किसी माई के लाल में हिम्मत नहीं है कि दंगा कर दें, सिर्फ थानादार चाह ले तो।
हम्म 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 ठीक है, ठीक है।
लॉ एंड ऑर्डर की रिस्पॉन्सिबिलिटी डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को है।
हम्म
डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट क्या कर रहा था इस पूरे मामले में?
हम्म
दूसरी चीज, आप धार्मिक यात्रा निकालिए, उत्सव करिए शांतिपूर्ण तरीके से। संविधान आर्टिकल उन्नीस में भी आपको इजाजत देता है और धार्मिक स्वतंत्रता के अंतर्गत भी इसको पच्चीस से लेकर अट्ठाईस तक आपको अधिकार है।
हम्म
लेकिन आप धार्मिक उत्सव में हथियार लेकर क्यों जाते हैं?
हम्म
रिवाल्वर से फायरिंग क्यों करते हैं?
हम्म
तलवार क्यों लेकर जाते हैं? तलवार बम क्यों लेकर जाते हैं? इसका मतलब कि आप धार्मिक जलसा कम, उपद्रव ज्यादा कर रहे हैं।
ठीक है, ठीक है चंद्रेश भाई।
कांग्रेस की सरकार पचास पचपन साल देश में ऐसा माहौल बनाई थी कि देश के अंदर हिंदू हो या मुसलमान, मस्जिदों से हिंदू गुजरते थे और मंदिरों से मुसलमान अपना उत्सव करके गुजरते थे।
हम्म
देश के अंदर ऐसे माहौल को नहीं कभी खड़ा किया गया, लेकिन भाजपा ने सात साल में देश के अंदर ऐसा माहौल क्रिएट कर दिया कि आज आज धार्मिक प्रतिबंध लगाना पड़ रहा है इस देश में।
ठीक है, ठीक ठीक है चंद्रेश भाई, ठीक है, आ गई, आ गई बात, आ गई, ठीक है, प्लीज, आ गई बात, आ गई। दिवाकर सिंह जी हमारे साथ बी जे पी से जुड़े हुए। दिवाकर जी स्वागत है आपका। आ, सबकी बात आपने सुन ली दिवाकर जी, और कहीं ना कहीं ये बताया जा रहा है कि दिल्ली में जो भी हुआ, वहाँ की जो पुलिस है वो दिल्ली गवर्नमेंट के अंडर में नहीं आती है, दिल्ली में केंद्र सरकार या गृह मंत्रालय का ये फेल्योर है। आ, उत्तर प्रदेश की बात करी जाए, जो आज फैसला लिया गया है मुख्यमंत्री जी की तरफ से, उस पर भी काफी चीजें जो है इस वक्त खड़ी हुई। सबकी बातें आपने सुनी, जवाब दीजिए।
अच्छा नितिन जी, सबसे पहले मैं प्रवक्ता आम आदमी पार्टी की बातों पे जाना चाहता हूँ।
हम्म
अपनी कायरता को दूसरे के ऊपर थोपना, एक हमारे यहाँ होता है ना कि अपनी टोपी दूसरे को पहना देना।
हम्म हम्म
दिल्ली पुलिस भाजपा के सरकार के, केंद्र सरकार के अधीन है, ठीक है, केंद्र सरकार के अधीन आज से नहीं है।
हम्म हम्म
ये जो कांग्रेस के महोदय कह रहे हैं, उनकी सरकार जब रहती थी तब भी एक प्रक्रिया थी, कोई नई प्रक्रिया नहीं बनी है, उसमें चेंजिंग अभी कोई नहीं है, पुरानी प्रक्रिया है।
हम्म हम्म हम्म
दिल्ली पुलिस हमेशा केंद्र सरकार के अधीन रही है और दिल्ली हमारा सबसे राजधानी है केंद्र की, वहाँ सारे
हम्म
ऑफिसेज हैं, सारे देश के वरिष्ठ लोग वहाँ रहते हैं, हमारे प्रधानमंत्री जी रहते हैं, राष्ट्रपति जी रहते हैं। और इनकी आप आद, आद पार्टी है, इनको मैं कहना चाहता हूँ कि ये बताइए, प्रायोजन प्रायोजन का पता लगाना, जैसे कांग्रेस ने कहा, बात सबकी एक साथ आ गई कि डी एम जिम्मेदार होता है। डी एम साहब को देखना चाहिए था कि क्या हो रहा है। जो अपने गुप्तचर हैं, पुलिस के भी गुप्तचर हैं दिल्ली के अंदर, लेकिन उनके भी गुप्तचर हुआ करते हैं और हर तरह से डी एम अपना मैनेज करते रहते हैं। दंगा कहीं से स्वीकारोत नहीं है। देखिए, प्रॉब्लम जब क्रिएट होती है तो इसका इलाज आता है। दिल्ली में दंगा होना, रुकिए, सुन लीजिए, पूरी बात सुन लीजिए, मैं बीच में नहीं टोका हूँ।
अनुराग जी आ रहा हूँ, सुन लीजिए पूरी बात, पूरी बात सुन लीजिए। हम्म
दिल्ली में दंगा होना कहीं से उचित नहीं है, लेकिन एक विशेष समुदाय ही हमेशा दंगा करे और हिंदू का त्योहार हो और रास्ते से जा रहा हो, उस पर ईंटें पत्थर चलाए जाएं, ये कहाँ इनको शोभा देता है भाई कि दिल्ली पुलिस का, पुलिस तो तब जाएगी जब आप इस तरह के कार्य करेंगे, पुलिस का तब काम शुरू होता है।
हम्म हम्म
लेकिन
दिवाकर जी, योगी आदित्यनाथ जी ने जो प्रतिबंध लगाए हैं,
चंद्रेश भाई
अरे आप सुनेंगे
यदि वो प्रतिबंध
सुन लीजिए,
पहले,
कांग्रेस की सरकारों
चंद्रेश भाई सुन लीजिए,
सुनेंगे पहले,
ने लगाए होते तो आप सड़कों पर
ठीक है चंद्रेश भाई,
अरे आप पहले दिल्ली की
नंगा नाच कर रहे
चंद्रेश
बात सुनिए,
होते।
भाई प्लीज पहले बात सुन
दिल्ली की बात सुन लीजिए।
स्वतंत्र भारत के इतिहास में पहली बार धार्मिक प्रतिबंध लगा है।
लीजिए, इंटरप्ट नहीं, इंटरप्ट नहीं, फर्स्ट राउंड में इंटरप्ट नहीं, ठीक है आप सुन लीजिए, पहले बात सुन लीजिए
स्वतंत्र भारत के
मैं आपसे
चंद्रेश भाई
इतिहास
बात भी नहीं कर रहा हूं भाई
प्लीज।
में पहली बार
अभी।
अरे ठीक है, पहले बात तो सुन लीजिए आप, चंद्रेश भाई सुन लीजिए।
धार्मिक प्रतिबंध लगा है।
हाँ दिवाकर जी।
हाँ देखिए, जब प्रॉब्लम कोई क्रिएट होती है, नई प्रॉब्लम दिल्ली में क्रिएट हुई, दिल्ली बहुत शांति से गुजर रही थी, दंगे के देश में शिक्षित लोग रहते हैं हमेशा संपन्नता के साथ और शुचिता के साथ दिल्ली में लोग निवास करते हैं, अपने कारोबार के संबंध में अधिक से अधिक लोग, वहाँ का स्थायित्व जो है सारे देश का स्थायित्व है।
हम्म हम्म
ऐसा नहीं कि एक मेजॉरिटी वहाँ रहती है, वहाँ सारे देश की मेजॉरिटी जाके बसी है और सारे देश के लोग रहते हैं। दिल्ली एक संस्कृति, पूरे भारत की संस्कृति है, वो पूरा भारत दिल्ली में दिखाई देता है, हर प्रदेश के लोग मिलते हैं, हर प्रदेश की भाषा वाले हैं और उनका कल्चर है। उचित नहीं है, लेकिन पुलिस का काम जितना तत्परता के साथ पुलिस का जवान गोली खा करके उस दंगे को रोका है, इनको पुलिस पे कहाँ से संदेह आ रहा है भाई?
हम्म
पुलिस के जवान अपने जान की परवाह सत्रह लोगों को लेकर के उतने बड़े दंगाई, जिसमें महिलाएं और बच्चे भी हैं, जिनकी नीयत खराब थी, उसमें जाके अपने जान की बाजी लगा करके उसने रोका।
हम्म
दिल्ली पुलिस पे आप क्लेम मत करिए, वहाँ की व्यवस्था में सुधार होना चाहिए। आपकी सरकार दोबारा आई है, आपकी मेजॉरिटी रहे, अच्छी बात है, लेकिन पुलिस पर आप ब्लेम मत लगाइए। पुलिस हमारी बहादुर है, अपने बखूबी अंजाम दे रही है। और जांच जांच तो सबकी हो रही है, जांच तो सबकी हो रही है और दिल्ली में भी जांच होगी और जितने लोग हैं बचेंगे नहीं। और जो बाबा बुलडोजर का आपने नाम लिया कांग्रेस भाई ने कि मध्य प्रदेश में चल रहा है, नकल है बाबा बुलडोजर की तो हर जगह आ गई है, और उत्तर प्रदेश में किसी माई के लाल की हिम्मत नहीं दंगा करके दिखाए।
जो आपने कहा था कि दंगा करके दिखाए ना कोई यूपी में, बाबा का है बुलडोजर।
हम्म
ये कानून बनाने में और क्रियान्वयन में समय लगता है। आज उत्तर प्रदेश में दंगा नाम की चीज नहीं है। और जहां तक आज ये बाबा का कानून आया है, इसके आर एल डी भाई ने सहमति दी है, सारे हिंदू भाई मुसलमान भाई से सहमत हैं। जो पुरानी परंपरा थी हम नहीं सम, इसका समर्थन कर रहे हैं। जब लाउड स्पीकर हमारा रामायण बजता था तो कहीं से हम नहीं कहते हैं कि उसका समर्थन, लेकिन धार्मिक प्रवृत्ति उसे कोई रोक लगाने वाला नहीं था।
हम्म
धार्मिक आस्था थी, धार्मिक आस्था को भाईचारे के माध्यम से ही रोका जा सकता है।
हम्म हम्म
आज सारे लोग चाह रहे हैं कि रात में अगर लड़का प...
धार्मिक आस्था को रोका जा सकता है, धार्मिक आस्था को आप रोकने की बात कर रहे हैं, कहीं आपका जुबान तो नहीं फिसल रहा है?
हाँ, अरे सुनिए, मैं धार्मिक आस्था, अरे सुनेंगे, अरे कौन बोल रहा है यार ये?
जबान फिसल रहा होगा, हाँ हो सकता है जबान फिसल रहा होगा, उसको जरा
चंद्रेश जी हैं कांग्रेस।
चंद्रेश जी रुकिए, पहले सुनिए पूरे।
कंटेंट सही कर लीजिए।
धार्मिक आस्था की प्रक्रिया को सुधार करना मैं ने कहा, रोकाना नहीं, और उसको बातचीत के माध्यम से।
नहीं, धार्मिक आस्था हो तो उसमें सुधार का, आस्था तो सदैव अच्छा होता है, उसमें क्या सुधार करना है भाई साहब?
अरे आप क्या कर रहे थे सत्तर साल?
आप हमें ये बताइए, आप वही तो मैं बता रहा हूँ, बासठ साल धार्मिक प्रतिबंध की जरूरत नहीं पड़ी, आपकी सरकार आते ही धार्मिक प्रतिबंध की आवश्यकता पड़ गई।
ये लाउड स्पीकर आज से बज रहा है, अजान आज से हो रही है। जब से भाजपा सरकार आई है तब से डिसमिल तय हो गया, कितने डिसमिल की आवाज बजाएंगे आप।
आप बताइए ना, आप धार्मिक प्रतिबंध लगाएंगे, आर एस एस पथ
आप रामायण भी कहेंगे, सुनिए, धार्मिक प्रतिबंध नहीं है, धार्मिक
जब से
संचलन बंद
आस्था की
भाजपा सरकार आई है चौंतीस
करेगा?
प्रक्रिया मैंने कहा है,
आर एस एस पथ
सौ दंगे हुए हैं,
प्रतिबंध नहीं लगाया
संचलन के लिए
दो हज़ार चौदह से
उसको।
इजाजत लेता है, विश्व हिंदू परिषद
चौंतीस सौ दंगे हुए हैं।
लाउड
आपकी रिपोर्ट है,
अपने पथ
एक एक करके बोलिए please
स्पीकर की, लाउड
संचलन के लिए
please please,
speak पहले पूरी
इजाजत लेते हैं।
one by one.
बात सुन लीजिए।
क्या आर एस एस और
Anurag ji आ रहा हूं, इसके बाद आप ही के पास आ
लाउड
विश्व हिंदू परिषद
रहा हूं।
स्पीकर की आवाज का जो था, या तो आप ही
के द्वारा जो सड़क पर कार्यक्रम किए जाते हैं लाठी लेकर,
चंद्रेश
बोलो या
उस पर उस पर योगी सरकार कार्रवाई करेगी?
भाई प्लीज, चंद्रेश भाई सुन लीजिए, पहले पहले सुन लीजिए, बारी बारी बोलिए, ऐसे डिबेट नहीं करिए प्लीज।
पहले ये तो बताइए ना। नहीं, आप गलत बात कर रहे हैं। नहीं नहीं नहीं
ठीक है,
गलत कर रहा हूं फिर
नहीं, ये
आप काउंटर
बताइएगा ना,
तो आस्था को
करिएगा, मैं आप, आपके पास आऊंगा तो आप
काउंटर करिएगा मेरी जो
प्रतिबंधित करने की बात
काउंटर करिएगा,
गलत रहेगी।
कर रहे हैं, क्या बात कर रहे हैं? ये तो
इंटरप्ट नहीं
मैं जो कह रहा हूं
आस्था को प्रतिबंधित करने
करिए, काउंटर करिएगा प्लीज
धार्मिक आस्था की बात को भाई
की बात कर रहे हैं भाई साहब।
प्लीज। चंद्रेश भाई काउंटर करिएगा, इंटरप्ट मत करिए प्लीज।
भाईचारे के माध्यम से समझा के हमारे आर एल डी भाई वाले प्रवक्ता का बहुत अच्छा लगा कि दोनों लोग खुश हैं, आवाज से कोई प्रश्न नहीं है। और पहले की जनमानस और आज के जनमानस में बहुत अंतर आ गया है। आज हमारा बच्चा जब पढ़ाई करना एग्जाम है, उस समय बगल में कोई लाउड स्पीकर लगाता है तो लोग जाके निवेदन करते हैं भाई साहब कि थोड़ी आवाज कम करिए। और हमारी सरकार, मतलब मैं जानता हूं, मैं खुद कार्यक्रम कराया हूं, और एक परमिशन लेनी होती है कि इतने डिसमिल से ज्यादा हम आवाज नहीं बजाएंगे।
ठीक है ठीक है दिवाकर जी, अनुराग जी कुछ कह रहे हैं।
और हम सुन लीजिए, पहले सुन लीजिए पूरी।
हाँ हाँ
और उसके बाद जो प्रक्रिया उत्तर प्रदेश की जहां तक है, हम लोग शादी विवाह में जब डी जे बजता था उसका भी एक डिसमिल तय है कि इतने ही डिसमिल की आवाज आपकी निकलेगी।
हम्म हम्म
और जलूस कोई भी निकालिए, धार्मिक जुलूस निकालिए, लेकिन जो उसमें संशोधन करने की जरूरत है, महाराज जी ने बहुत बढ़िया संशोधन कर दिया है कि आप शपथ पत्र दीजिए ना भाई कि हम इन नियमों का पालन करेंगे।
हम्म हम्म हम्म
जैसे हम लोग शादी विवाह में और किसी चीज में परमिशन जब म्यूजिक की लेते हैं, आज भी प्रक्रिया पहले पिछले सालों से लागू है, उस प्रक्रिया का पालन होता है। एस डी एम आदेश करता है कि इतने समय से इतने समय तक हमारी पूजा है और इतने समय से इतने समय तक हमारी बारात जानी है। पूरी प्रक्रिया का पालन हो रहा है भाई साहब। कहीं कहीं चूक हो जाती है, उसके लिए प्रशासन तैयार है।
ठीक है
और अपना प्रशासन, हमारा प्रशासन, जोगी जी का प्रशासन, नकल जो है बुलडोजर की पूरे देश में हो रही है, यही बुलडोजर दंगा और दंगाइयों को उनकी औकात बता दिया।
ठीक है दिवाकर जी, ठीक
आज कोई माई का लाल दंगा करने की हैसियत में नहीं है।
ठीक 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 ठीक। अनुराग जी क्या कह रहे हैं? अनुराग मिश्रा।
पहली बात तो जो दिवाकर भाई ने कहा है,
हम्म
इनको पता होना चाहिए कि खुद इनकी सरकार ने आंकड़ा अपना प्रस्तुत किया है संसद में।
हम्म
दो हज़ार चौदह से लेकर के आज की डेट तक चौंतीस सौ दंगे इन्होंने करवाए इनके सरकार में, इनके सरकार ने कराए, इनके सरकार के रहते
हम्म इन्होंने कैसे करवाया? आप ये क्यों कह रहे हैं इन्होंने करवाया?
सरकार दंगा नहीं कराती है भाई साहब, दंगे तो विरोध वाले कराते हैं, दंगा तो प्रायोजित विरोधी कराते हैं।
हुए हैं, इनके सरकार के रहते हुए हैं। सुनिए, भारतीय जनता पार्टी के लोग दंगाई हैं, गुंडे हैं, इसलिए मैं कह रहा हूं, पूरी जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूं कि भारतीय जनता पार्टी दंगा करवाती है।
तो दिवाकर जी, आप भी विरोध में रह के दंगा कराते थे क्या विपक्ष में रह के?
भारतीय जनता पार्टी इसलिए दंगा करवाती है क्योंकि दंगाइयों को माला पहनाने का काम आप लोग करते हैं।
तो ये मान लिया जाए कि आप भी दंगा कराते थे विपक्ष में रह के।
जो खुलेआम ये कहता है कि मैं एक धर्म विशेष के लोगों की लड़कियों के साथ रेप करूंगा, खुलेआम जो कहता है, उसको आपके सांसद उसको आपके सांसद माला पहनाते हैं, आपके सांसद माला पहनाते हैं, नफरत का नफरत का व्यापार करते हैं।
ऐसे किसी को मान्यता हमारी पार्टी नहीं देती, न हमारी सरकार देती है, न किसी का वक्तव्य है किसी नेता का, किसी नेता का वक्तव्य नहीं है या किसी का नहीं। आपका आरोप गलत है। हमारी पार्टी कहीं प्रश्रय नहीं देती है, किसी भी दंगाई को प्रश्रय नहीं देती, जिसका उदाहरण है।
बिल्कुल गलत नहीं है, तथ्यों पर है, तथ्यों पर है। जबरदस्ती की बात करेंगे,
जबरदस्ती नहीं। आप देखिए, अपनी बात देखिए, आपके यहाँ क्या होता है, कैसे कैसे लोगों को आप बसा रहे हैं, कैसे कैसे लोगों को सुविधाएं दे रहे हैं, रोहिंग्या से लेकर सारे लोगों को आप लोग बुला रहे हैं।
मुख्यमंत्री जनता के चुने जनता के चुने हुए मुख्यमंत्री के यहाँ सीधे जनता के चुने हुए मुख्यमंत्री के यहाँ सीधे हमला करवाएंगे, गुंडे गुंडों को लगा के हमला करवाएंगे, उसके बाद उनको बुला के माला पहनाएंगे, गुंडों को बुला करके माला पहनाएंगे आप लोग।
ये क्या तरीका है? कोई वेरिफिकेशन नहीं है जिसको उसको नागरिकता देने जा रहे हैं आप।
जो जनता के द्वारा चुने हुए जनता के चुने हुए मुख्यमंत्री को घर पे बिना अनुमति के जाकर के उनके दरवाजे पर तोड़फोड़ करता है, अंदर घुसने का प्रयास करता है, ऐसे लोगों को माला पहनाने का काम आपकी पार्टी करती है, जो साबित करती है कि आप लोग आप लोग पोषित कर रहे हैं, आप लोग देश का माहौल खराब कर रहे हैं।
कहीं कोई गुंडा नहीं आता है। भाजपा ऐसी पार्टी है, भाजपा परिवार ऐसा पर इसमें गुंडा नहीं है। अगर कोई गुंडा कहीं से आ गया, जांच हो गई तो सबसे पहले जेल जाता है। इसका उदाहरण उत्तर प्रदेश सरकार है। उत्तर प्रदेश सरकार इसका उदाहरण है। विधायक को जेल भेजी है, साबित हो गया, जेल भेजी है उत्तर प्रदेश सरकार। कोशिश नहीं होती है यहाँ पे, यहाँ कानून है, नियम का पालन होता है, कोशिश नहीं होती है।
मुझे संदेह है मुझे संदेह है इस कानून का दुरुपयोग होगा।
कोशिश आप लोग करते हैं,
क्यों दुरुपयोग होगा?
कहीं दुरुपयोग नहीं है।
धारा एक सौ चौवालीस सुनिए, धारा एक सौ चौवालीस पिछली सरकार में धारा एक सौ चौवालीस लगी रहती थी।
दुरुपयोग आप आपकी नजर में है। आप चाहते हैं कि कितना जल्दी विस्तार हो जाए दंगे के माध्यम से।
भारतीय जनता पार्टी के लोग हजारों हजार की संख्या में खड़े होकर के उसी धारा एक सौ चौवालीस के समय में कार्यक्रम करते थे और दूसरी पार्टियां जब कोई भी कार्यक्रम के लिए अनुमति लगाने के लिए जाती थी तो प्रशासन कह देता था धारा एक सौ चौवालीस लगी, अनुमति नहीं मिलेगी।
ये आपकी व्यक्तिगत राय है, इस पे हम सहमत नहीं है।
लेकिन लेकिन भारतीय जनता पार्टी के लोगों का सत्ता पक्ष का एक भी कार्यक्रम नहीं रुकता था।
यह व्यक्तिगत आरोप है, यह आपका व्यक्तिगत आरोप है, किसी कुंठा से ग्रसित हैं आप।
तो आप अपने इशारे पर कानून बनाएंगे और कानून बनाने के बाद बहुत अच्छा है, अगर कानून का ईमानदारी से पालन हो तो ठीक है, ईमानदारी से पालन हो तो ठीक है, लेकिन आप लोग ईमानदारी से पालन नहीं करेंगे।
कोई ऑथेंटिक आरोप लगाइए ना, ये सस्ते आरोप हैं आपके। कोई सरकार दंगा नहीं कराती है, कोई सरकार दंगा प्रायोजित नहीं कराती है।
ये इसलिए शक होता है, इसलिए शक होता है क्योंकि सुबह से शाम तक आपके I T cell के लोग तैयार करके नफरत का व्यापार कर रहे हैं, नफरत का व्यापार कर रहे हैं।
प्रायोजित आप लोगों के तरीके के मानसिकता वाले लोग करते हैं। आपके I T cell आप देखें ना कितने फर्जी I D वाले हैं जो गलत गलत बातें लिखते हैं भाजपा के बन करके, उनकी जांच हो रही है, उनके खिलाफ कार्रवाई हो रही है। आप भाजपा के I T सेल नहीं है, आप फर्जी I D बना के दस दस I D बना के चल रहे हैं, जांच हो रही है तो पता चल रहा है कौन किस मजहब का है, किस धर्म का है।
अरे वो तो खुले आप पता चला है। अरे जांच एक बार दुर्गेश चौधरी की भी करवा लीजिए। अगर फर्जी I T cell है, दुर्गेश चौधरी को नौकरी दिया था पिछली सरकार में लेखपाल की, उसकी भी जांच करवा लीजिए, आपको पता चल जाएगा दिवाकर जी।
जांच तो देखिए कोई बचेगा नहीं, अगर गलती से कोई कहीं घुस गया तो बचेगा नहीं। सरकार विधायक को नहीं बख्शी है तो I T cell में गलती से करे हुए उसको भी बख्शेगी नहीं।
अरे खूब गलती से नहीं, जो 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 घुस जाएगा
विधायक को नहीं बख्शी है पार्टी, अगर आरोप
ठीक है,
भाजपा में उसके ऊपर बुलडोजर नहीं।
सिद्ध हुआ है तो जेल भेजी है।
नहीं चलेगा, कार्रवाई नहीं होगी।
ठीक है ठीक है, प्लीज प्लीज, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है
कार्रवाई आप क्या नहीं होती है,
कानून
चंद्रेश,
प्रोत्साहन होता है।
लाइए, ईमानदारी से उसका पालन कराइए।
ठीक है अनुराग जी, ठीक है ठीक है। चंद्रेश क्या कह रहे थे आप?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी जो है वो झूठ पर आधारित पार्टी है।
हम्म
उन्होंने संकल्प ले लिया है कि हमें न सत्य बोलना है न सत्य का समर्थन
हम्म
और पूरे पूरे प्रदेश की और देश की जनता, आप सर रूलिंग पार्टी को कहेंगे तो पूरे प्रदेश की जनता को आप कह रहे हैं।
करना है। देश के अंदर दंगे हो रहे हैं और भाजपा का भारतीय जनता पार्टी उस पर मौन धारण किए हुए है।
जरा सोचिए आप क्या कर रहे हैं, चौकीदार के चोर वाली हालत हो जाएगी आपकी।
प्रधानमंत्री एक ट्वीट तक नहीं करते हैं, गृह मंत्री उस पर मौन धारण किए हुए हैं। आप इस पर क्या कहेंगे? चुनाव से पहले दंगे शुरू होते हैं, चुनाव खत्म होने के बाद दंगे खत्म हो जाते हैं। आप लोग बहुत उत्तर प्रदेश की बात कर रहे थे कि भैया उत्तर प्रदेश में दंगे नहीं हुए, उत्तर प्रदेश में चुनाव नहीं था।
हम्म
यदि यही चुनाव अभी एक महीने बाद होता तो आप देखते उत्तर प्रदेश दंगों का भेंट चढ़ गया होता। और ये दंगा कराने वाला कोई और नहीं, स्वयं मुख्यमंत्री जी होते।
नहीं तो उत्तर प्रदेश में तो अभी जल्दी चुनाव हुए, ऐसी चीजें नहीं हुई थी ना।
जिस मुख्यमंत्री जी की आप बात कर रहे हैं, नहीं, जिस मुख्यमंत्री जी की आप बात कर रहे हैं मुझसे ज्यादा उनको कौन जानता है।
इनको बोलने के लिए कुछ है नहीं, इनके पास कोई मुद्दा सरकार की निंदा करने का है नहीं, सरकार पे कोई आरोप है नहीं, सरकार निष्पक्ष चल रही है, बोलेंगे क्या?
मैं उनके गृह जनपद से आता हूँ। उन्होंने दंगों के अलावा उत्तर प्रदेश में राजनीति किस बात की की है? उनके पुराने भाषणों को उठाकर देखिए, उनका हर स्टेटमेंट दंगाई और अपराधियों का स्टेटमेंट है।
इनके यहाँ हवा से लेके पानी तक सब बिकता था, ये क्या बोलेंगे? ये अपने में जाएं।
जो लगातार जो संप्रदाय की सीढ़ी चढ़कर राजनीतिक में मुख्यमंत्री के पद तक पहुंचा हो, उससे आप लॉ एंड ऑर्डर की बात कर रहे हैं, जो लगातार लॉ एंड ऑर्डर तोड़ने का काम करता है। किसकी आप बात कर रहे हैं? आप उत्तर प्रदेश में जिस विधायक का उदाहरण दे रहे हैं कि जेल भेज दिया गया, भाजपा के कितने दोषी विधायकों पर आपने कार्रवाई किया? लगभग पचपन परसेंट ऐसे विधायक हैं जिनके ऊपर गंभीर आपराधिक मुकदमे दर्ज हैं। मात्र ऐसे अठारह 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 मंत्री हैं आपके आपकी सरकार में, अठारह मात्र मंत्री हैं जो ग्रेजुएट हैं।
मुकदमा दर्ज होना अपराध सिद्ध नहीं होता है, आपको पता होना चाहिए। मुकदमा दर्ज होना अपराध सिद्ध नहीं है, अपराध सिद्ध होने के बाद कोई नहीं बचेगा।
लगभग उनतालीस मंत्री आपने अरबपतियों को बनाया है और जितने कैबिनेट मंत्री बने हैं उसमें से पचास परसेंट के ऊपर गंभीर आपराधिक मुकदमे दर्ज हैं। क्या बात कर रहे हैं आप? स्वयं मुख्यमंत्री जी के ऊपर गंभीर आपराधिक मुकदमे दर्ज हैं।
देखिए, राजनीतिक मुकदमे आप लोगों की देन थी जो दर्ज है, राजनीतिक मुकदमे अपराध की श्रेणी में नहीं आता है।
आपने चिन्मयानंद के ऊपर से आप बलात्कार के मुकदमे वापस ले लिए, आप क्या बात करेंगे?
राजनीतिक अपराध, राजनीतिक मुकदमे अपराध की श्रेणी में नहीं आता है।
अरे राजनीतिक कोरोना काल में आपने तीन लाख लोगों के ऊपर मुकदमे दर्ज किए थे कोरोना काल में।
और सुन लीजिए, आपके कहने से, आरोप लगाने से कोई आरोपी अपराधी नहीं हो जाता है।
अरे हमारे कहने से आरोप नहीं देगा तो क्या आपके कहने से आरोप लगेगा?
केवल आरोप लगाने से कोई अपराधी नहीं हो जाता है।
सत्ता में आप बैठे हैं तो जो कह देंगे वो हो जाएगा, आप जो कह देंगे हो जाएगा।
यह सरकार का नियम है, यह कानून का नियम है, कानून का राज है, कानून का पालन होगा।
और आपने आपने किसको धमकी दे रहे थे? नहीं, आप किसको बुलडोजर की धमकी दे रहे थे? अपराधियों के ऊपर बुलडोजर शुरू से चलता रहा है, पुरानी सरकारों ने भी चलाया है।
बुलडोजर जितने दंगाई हैं, जितने माफिया हैं, वो नहीं बचेंगे।
नहीं तो आप चंद्रेश जी को धमकी क्यों दे रहे थे
आपने प्रचार किया है, पुरानी सरकारों ने प्रचार नहीं किया है। और आपकी हैसियत हो तो मेरे घर पर जरा बुलडोजर चलाकर दिखाइए ना।
अरे आपकी हैसियत हो जाके अवैध कब्जा करिए, आपकी हैसियत हो जाके अवैध कब्जा करिए, आप अवैध काम करिए, आप कानून का उल्लंघन करिए तो कानून अपना काम करेगा।
आपकी हैसियत हो तो बोलो ना अपने मुख्यमंत्री को मेरे घर पे बुलडोजर चलाकर दिखाए, फिर मैं दिखाता हूं कि बुलडोजर क्या होता है। आपकी हैसियत हो तो मेरे घर पर कानून, आप व्यक्तिगत मत हुआ करो कि आप किसी की
चंद्रेश भाई?
व्यक्तिगत नहीं है,
हैसियत देख रहे हो। आप सरकार में हो, अपने सरकार की मर्यादा के अंतर्गत बात किया करो।
हम अपनी सरकार के मर्यादा के अंतर्गत बात कर रहे हैं और अनर्गल आरोप हमारी सरकार मत लगाइए, हमारी सरकार पे अनर्गल आरोप मत लगाइए।
ठीक, संविधान ने जो अधिकार आपको दिया है वह संविधान ने सबको अधिकार दिया है। दो हज़ार चौदह से पहले आप बताओ, दो हज़ार चौदह से पहले आप क्या करते थे? विपक्ष में होते थे तो आप क्या करते थे? महंगाई को लेकर रोज सड़क पर उतरते थे। आज महंगाई पर आप क्यों नहीं कसते?
बेरोजगारी पर आप बात नहीं करते, गरीबी बढ़ रहा है उस पर बात नहीं करते।
हाँ सुनिए सुनिए सुनिए, आप पेट्रोल डीजल पे आ रहे हैं, सुनिए,
देश के देश का ध्यान
सुनिए, जवाब ले लीजिए चंद्रेश भाई, जवाब
जवाब ले
गरीबी,
ले लीजिए
लीजिए,
सुन लीजिए, पहले बात पूरी हो जाने दीजिए।
चंद्रेश भाई, चंद्रेश भाई प्लीज जवाब ले लीजिए।
जवाब ले लीजिए पेट्रोल डीजल का।
गरीबी, बेरोजगारी और महंगाई पर से लोगों का ध्यान हटकाने के लिए ये भाजपा द्वारा प्रायोजित दंगे हैं, ये भाजपा द्वारा प्रायोजित दंगे हैं और इन दंगों के जड़ में भाजपाइयों का पूर्ण रूप से हाथ है।
आप पंद्रह हजार करोड़ का ऑयल बॉन्ड रख के गए थे, पंद्रह हजार करोड़ का ऑयल बॉन्ड बना के गए थे आप, जिसको हमारी सरकार खत्म कर रही है। आपकी ही then है जो हमारी सरकार पाट रही है। इसके बाद जाइए, पंद्रह हजार करोड़ ऑयल बॉन्ड आपने इशू किया था।
और और धमकी देखो, आप सरकार में हो साहब, धमकी मत दिया करो। सरकार में हो अच्छी बात है, लेकिन इतना उतावले मत हो जाया करो कि आप धमकी दिया करो, ठीक ना।
इतना उतावले अनर्गल आरोप भी मत लगाइए आप।
विपक्ष जो सत्ता पक्ष को संविधान ने अधिकार दिए हैं, वह विपक्ष को भी अधिकार दिए हैं।
अनर्गल आरोप किसी हमारे हमारे प्रति हमारे पार्टी के किसी भी वरिष्ठ मुख्यमंत्री पे, किसी वरिष्ठ नेता पे सीधे आरोप मत लगाइए जब तक ये सिद्ध ना हो जाए।
नहीं, आप क्या करते थे आप बताओ ना, आप विपक्ष में होते तो क्या करते थे? सरकारों की गुणगान करते थे। आप बताओ ना, सरकारों की गुणगान करते थे। पूरे कोरोना काल में नरेगा ने एक तरह से आ, लोगों को ग्राउंड लेवल पर बहुत मदद किया इस योजना ने। आपके प्रधानमंत्री कहेंगे कि कांग्रेस की महत्वाकांक्षी योजना थी, कहवा के दिखलाओ, आप कहवा कर दिखलाओ।
सरकार, हम नहीं नहीं कहे कि सत्तर साल सरकार नहीं चली।
अमेरिका के साथ हमने परमाणु करार किया, उसके लिए आप तारीफ दोगे क्या?
मैं ये नहीं कहता हूं कि आपकी सरकार, आपकी सरकार का प्रैक्टिकली रूप से जमीन पे काम आपके प्रधानमंत्री कह के गए थे।
रूस के साथ कांग्रेस ने बेहतर संबंध रखे और जब भारत और चीन के बीच युद्ध की स्थिति बनी, रूस की आप मदद मांगने गए थे, आप उसके लिए सामरिक संबंध के लिए कांग्रेस को धन्यवाद दोगे क्या?
आप अपने प्रधानमंत्री के बातों का ध्यान रखिए और उस व्यवस्था को सुधार करने में सरकार को कितना समय लगा है।
दो ना आप धन्यवाद। अरे आप गलत बयानबाजी मत करो। आप स्वतंत्रता आंदोलन में भी विरोधियों से मिले हुए थे और देश में सरकार बनाने के बाद भी देश विरोधी गतिविधि में आप शामिल हो।
आज सारी चीजें ऑनलाइन है।
मैं कह रहा हूं कि लोगों का ध्यान महंगाई और बेरोजगारी से हटाने के लिए ये दंगा भाजपा प्रायोजित था, है और ये रहेगा।
ठीक है, ठीक है, प्लीज, ठीक है, ठीक है चंद्रेश भाई, ठीक है चंद्रेश भाई, ठीक है, आरिफ, ठीक है, ठीक है दिवाकर जी, ठीक है, मैं आता हूँ।
इसकी मैं घोर निंदा करता हूं आपके वक्तव्य की,
अरे आपके निंदा करने से क्या होता है?
घोर
आप कौन होते हो
ठीक है, ठीक है चंद्रेश भाई,
निंदा करता हूं आपके
निंदा करने वाले भाई साहब?
ठीक है, प्लीज प्लीज, ठीक है।
वक्तव्य की।
आरिफ, आरिफ भाई, आरिफ भाई, दिवाकर जी आपकी तारीफ कर रहे हैं, आपकी पार्टी की तारीफ कर रहे हैं कि आप लोग मुख्यमंत्री के जो आज का फैसला आया है उस पर आप लोग बीजेपी के साथ हैं, क्या कहना है इसमें?
आपकी निंदा करके क्या कर लोगे?
हम लोग चौधरी चरण सिंह जी के अनुयायी हैं। अगर सरकारें अच्छा काम करेंगी तो हम निश्चित रूप से उसकी तारीफ करेंगे, हम उसके साथ खड़ेंगे।
हम्म तो ये कांग्रेस और आम आदमी पार्टी को अच्छा क्यों नहीं लग रहा है?
नहीं नहीं, सुन लीजिए मेरी बात।
हाँ।
अब कहीं ना कहीं ऐसा नहीं है कि हम बीजेपी के साथ खड़े हैं।
हाँ।
जो हमारा जो हमारी मूल समस्याएं हैं, जो जनता की समस्याएं हैं, हम बीजेपी के खिलाफ सड़कों पर उतरेंगे।
हाँ। हम्म
अभी बीजेपी के प्रवक्ता जी ने एक बात कही कि इस सरकार में सब ऑनलाइन है, कहीं कोई भ्रष्टाचार नहीं है, कहीं कोई
अच्छा, एक एक मिनट, आर एल डी के प्रवक्ता को मैं बीच में थोड़ा सा एक मिनट के लिए टोकूंगा। ये बताइए, आप पश्चिमी उत्तर प्रदेश से आते होंगे,
आरिफ भाई, चंद्रेश कुछ
किसी किस्म की कोई दिक्कत नहीं
पश्चिमी उत्तर
कह रहे हैं आपसे।
है।
प्रदेश में, एक मिनट, आर एल डी पश्चिमी उत्तर प्रदेश में सक्रिय है।
जी,
मुजफ्फरपुर में और कैराना में जो दंगे हुए, उस दंगों की जांच क्या भारतीय जनता पार्टी ने कराकर
चंद्रेश जी की आवाज नहीं आ रही है। हेलो,
ठीक है, ठीक है चंद्रेश भाई, मैं सवाल पूछता हूँ।
दोषियों को जेल भेजने का काम किया?
आरिफ भाई, आरिफ
क्यों नहीं अभी तक जांच हुई?
जी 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 जी,
आरिफ भाई, चंद्रेश पूछ रहे हैं कि पश्चिमी उत्तर प्रदेश में जो दंगे हुए थे उसकी जांच क्या बीजेपी ने कराई, और अगर कराई तो जो दोषी थे क्या उनके ऊपर कार्रवाई हुई?
अब ये तो बीजेपी से पूछ लें, बैठे तो हुए संजय जी और दिवाकर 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 जी हैं।
नहीं, वो आपसे पूछ रहे क्योंकि आप तारीफ कर रहे हैं ना बीजेपी की आज।
नहीं तो हम तारीफ किस चीज की कर रहे हैं आज आप देखिए।
देखिए, हम आरिफ भाई की बातों से इसलिए सहमत हैं कि सरकार के अच्छे कामों की तारीफ भी होनी चाहिए और विपक्ष का काम है अगर सरकार के अच्छे काम नहीं तो उसका विरोध भी करे।
नहीं नहीं मैं मैं तारीफ किस चीज की कर रहा हूँ, उनसे उनसे आप समझिए, मैं उस चीज की तारीफ कर रहा हूँ कि जहाँ पर हिंदू और मुस्लिम दोनों के तरफ से कोई न्यूसेंस ना पैदा हो, अगर कोई ऐसा स्टेप उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने लिया है तो वो सराहनीय है।
हम मानते हैं विरोध होना, सशक्त विरोधी होना चाहिए।
मगर हमारा सवाल दिवाकर जी से एक है।
हाँ।
दिवाकर जी कह रहे हैं कि इस सरकार में कोई भ्रष्टाचार नहीं है, कोई कुछ नहीं है, सब कुछ बहुत अच्छा चल रहा है, मुकदमा कायम हो जाए उसके खिलाफ जो है बाबा बुलडोजर कार्रवाई कर देंगे।
हाँ। हम्म।
तो दिवाकर जी से मेरा दो सवाल है कि प्रधानमंत्री कोष में जो भी सहायता फंड में पैसा आया, इसको क्यों नहीं ऑनलाइन किया गया, क्यों नहीं जनता के बीच में रखा जा रहा है कितना पैसा प्रधानमंत्री कोष में जनता ने दिया और कोरोना के कार्यकाल में दिया, वो सब पैसा कहाँ चला गया।
हम्म हम्म।
और एक सवाल और मैं पूछना चाह रहा हूँ कि समाजवादी, हमारे गठबंधन के समाजवादी विधायकों के ऊपर जो उन्होंने कुछ बोल दिया उसी पर बुलडोजर चल गया, ना मुकदमा ना कुछ, ना खाता ना वही, भाजपा जो कहते वही सही, बुलडोजर चला गया वो सही है।
हाँ, थोड़ा जल्दी से। हम्म हम्म।
अरे तो कम से कम अगर किसी ने गलत किया है तो आप उसके खिलाफ एक मुकदमा लिख करके उसको आप मुलजिम तो बनाइए, मुजरिम तो आप बाद में बनाइए।
ठीक है, ठीक ठीक, जवाब लेते हैं आरिफ भाई, जवाब लेते हैं। हाँ दिवाकर जी।
देखिए आरिफ भाई, हमने आपकी तारीफ इसलिए कि सशक्त विपक्ष का एक सशक्त विपक्ष सरकार का होना चाहिए और अच्छे कामों की तारीफ भी होनी चाहिए।
हम्म
अगर काम कोई उनके हिसाब से जनता के हित में नहीं तो उसका विरोध भी सकारात्मक रूप से सदन बनी है, सदन में करना चाहिए और उसका सदन समुचित जवाब देती है।
हम्म हम्म
अगर सुधारात्मक रहता है तो सुधार भी करती है, यह सरकार का नियम है।
हम्म हम्म
और विपक्ष का भी यही काम है। आपके विपक्ष के नेता भी कहे कि सरकार के अच्छे कामों की तारीफ करेंगे और जो काम जनता के हित में उनको लगेगा कि नहीं है उसका सदन के माध्यम से विरोध दर्ज करके उसमें सुधार कराएंगे।
हम्म हम्म
सरकार हमेशा सुधार, कई कानूनों में सुधार की है।
नहीं दिवाकर जी, मैं कोई कमरे में तो तारीफ कर नहीं रहा हूँ। अब ये चैनल बाईस करोड़ की जनता देख रही है, मैं तो आपका, मैं तो मुख्यमंत्री जी के इस आह्वान का मैं उनका स्वागत कर रहा हूँ, मैं तो तारीफ कर रहा हूँ, मगर और भी चीजों में तो सब होना चाहिए।
मैं मैं भी चैनल के माध्यम से कर रहा हूं, मैं भी चैनल के माध्यम से कर रहा हूं। देखिए, मैं तो अपने प्रधानमंत्री जी के मैं तो अपने प्रधानमंत्री जी को धन्यवाद आप लोग भी दीजिए कि किसान कानून आया जिसका विरोध हुआ, और अगर प्रधानमंत्री जी के संज्ञान में आया नहीं, इससे किसान भाई हमारे नहीं खुश हो रहे हैं, नाराज हैं, दूरगामी परिणामों की चिंता नहीं कर रहे हैं, बिना कुछ कहे सारे कानून वापस ले लिए,
हम्म
चलिए मैं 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 धन्यवाद कर रहा हूँ, मैं धन्यवाद ये कर रहा हूँ कि गलत कानून प्रधानमंत्री जी ले आए, मैं उसका धन्यवाद दे रहा हूँ, और उन्होंने वापस भी लिया दबाव में, मैं इसके लिए भी उनको धन्यवाद दे रहा हूँ।
सारे मुकदमे वापस ले लिए। जी नहीं,
अब बताइए आप।
मैं मैं आपको करा, प्रधानमंत्री जी को हमारे समझ में आया और जनता हमारी दूरगामी परिणाम को नहीं समझी, वो कुछ भाई किसी माध्यम से गुमराह रहे, और उसको जब प्रधानमंत्री जी के संज्ञान में आया कि अभी हमारी अपनी जनता को हम नहीं समझा पा रहे हैं, बिना किसी लाग लपेट के सारे मुकदमे सहित कानून को वापस ले लिया।
अच्छा, प्रधानमंत्री जी के नहीं समझ में आया था तो कम से कम भारतीय जनता पार्टी के इतने मेंबरान थे, आप जैसे बुद्धिजीवी लोग थे, आप लोग तो ट्वीट करके कहते कि किसान सही बैठे हुए हैं धरने पर।
और यह यह नहीं नहीं देखिए, कानून भी अपनी जगह सही था, सदन से पास हुआ था, सदन में उसका सुधारात्मक निर्णय भी लेने के हमेशा प्रधानमंत्री जी आह्वान करते थे, आइए चर्चा हो जाए, आइए चर्चा हो जाए।
प्रधानमंत्री जी आप इस पर विचार करिए। सदन में बहस ही कहाँ करवाई थी आपने? बिना बहस के आपने दोनों सदन में आपने ये कानून पास कर दिया था।
आप लोगों की सरकारों के रहनुमा चर्चा करने को तैयार नहीं थे, उनको एक मुद्दा मिल गया था,
नहीं नहीं नहीं, गलत बात है। बिना सदन में बिना चर्चा किए
फिर दिवाकर
ठीक है
दोनों सदनों में आपने
जी, आप गलत
ठीक है ठीक है ठीक है ठीक
उनको मुद्दा मिल गया
स्टेटमेंट
समय
कर दिया था।
था
जारी
कम है मेरे पास, समय
और
कर रहे हैं।
कम है।
गलत कह रहे हो, आपको
किसी
प्रधानमंत्री जी ने
मालूम नहीं है
विधेयक पर आपने
सारे
ठीक
चर्चा
अभी उस
है
मुद्दों को हटा करके अपनी सरकार के कानून को वापस ले लिया।
कहाँ किया? आपने बिना चर्चा किए विधेयक को पारित करने का काम किया था, इसीलिए तो समस्या आई थी।
ठीक है, प्लीज समय कम है, समय कम है।
नहीं वापस ले लिया तो इसमें किसकी कमियां थी जो आप गलत कानून ले आए? कमी तो आप ही की थी,
देखिए,
ठीक है, हम
तो किसानों
आपकी हमारी बात
कृषि कानून पे बात
की थी।
दोनों एक जगह जाकर रुकती है।
नहीं कर रहे हैं भाई।
अच्छे कामों की तारीफ अगर किसी जनता हमारी नहीं खुश है तो उस पर बैक भी होना सरकार जानती है।
ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है पवन श्रीवास्तव जी,
मैं मैं तारीफ कर रहा हूँ, धार्मिक उन्माद से मैं आपकी तारीफ कर रहा हूँ कि आपने जो है इस तरीके की रोक लगाई है।
ठीक है आरिफ भाई, ठीक है आरिफ भाई, बात आ गई, बात आ गई, बात आ गई। पवन जी, आपने सबकी बात सुनी, क्या जवाब है, क्या कहना चाहिए?
नितिन जी, एक सच्चाई तो ये है कि आदित्यनाथ योगी जी ने जो आज फैसला लिया बहुत अच्छा लिया।
हम्म
अरे भाई साहब लोग, ये भाई साहब लोग नहीं, नहीं बता रहे हैं, बता रहे हैं नितिन जी बता रहे हैं।
अरे कैसे लिया? कांग्रेस और आम आदमी पार्टी कह रही नहीं लिया। हाँ
अभी पांच आरोपियों को एन एस ए लगाने का आदेश हो गया है योगी आदित्यनाथ जी के द्वारा।
हाँ हाँ
जो केंद्र में चल रही योजनाएं, जो भी योजनाएं वहाँ पे कूटरचित तरीके से किया गया, चाहे उसमें भाजपा शामिल था, चाहे आम आदमी पार्टी शामिल था या कांग्रेस शामिल था, जो भी रहा होगा वो आएगा।
हाँ हम्म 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 हम्म
एक चीज तो ये समझिएगा। दूसरी चीज जो आज
भारतीय जनता पार्टी का आया है सर,
अभी मेरी बात सुनिएगा, देखिए आप उत्तेजित ना होइए, हम सभी की बात कर रहे हैं, लेकिन
अब भाजपा का नेता आया है। हाँ, नहीं तो
अरे
ये
सभी नहीं जो आया है
सीता
दुर्भाग्य है, सुनिए,
उसकी बताइए।
सीतापुर के सीतापुर के जो धर्म गुरु थे जिन्होंने इस तरीके का बयान दिया, उस पर भी आपको एन एस ए लगा देना चाहिए, लगवाना चाहिए दिवाकर जी।
ये दुर्भाग्य है अनुराग जी, अनुराग जी, आरिफ जी, आ, आरिफ जी सुनिए, आरिफ जी सुनिए, आप भी सुनिए। ये दुर्भाग्य है कि आप सभी प्रवक्तागण यहाँ पर बैठ करके अच्छी अच्छी बातें करते हैं, धरातल पे नहीं दिखाई पड़ते। ध्यान दीजिएगा, हम चंद्रेश जी के लिए पहले हम सभी को कहेंगे, सभी को कहेंगे, चंद्रेश जी की बात करें अगर हम, अभी आप बी जे पी के ऊपर चंद्रेश जी आरोप लगा रहे थे, बी जे पी के ऊपर आरोप लगा रहे थे चंद्रेश जी कि आप जब विपक्ष में तब क्या करते थे, तो आज विपक्ष में कांग्रेस है, वो कहाँ है?
मैं गलत कह रहे हैं आप आप आपकी बात नहीं नहीं मैं आप गलत कह रहे हैं। हम लोग इतने आप लोग इतना हम लोग सड़क पर हैं, राष्ट्रीय लोक दल के लोग, हमारे नेता सड़क पर हैं, आपको न दिखाई दे तो मैं क्या करूं? आप अगर बी जे पी के चश्मे से देख रहे हैं तो मैं क्या करूं?
महंगाई के नाम पर सड़क पे क्यों नहीं उतर रही है?
आपको देखना चाहिए, आपको सोशल मीडिया देखना चाहिए, आपको टीवी देखना चाहिए,
क्यों ट्विटर ट्विटर गेम खेल रहे हैं? इसको देखना होगा
आपके
आपको सारी चीज देखना
चंद्रेश जी को।
आपने अपने
चाहिए।
अगर आप
आंखों पर
आपको अगर
सुनिए,
धृतराष्ट्र की तरफ पर्दा बांध
हमारा संघर्ष नहीं दिख रहा है तो इसमें मेरी क्या
नहीं, आप
दिए हैं तो आपको
कमी है?
आप धरातल पे
नहीं दिखलाई देगा।
आपको भारतीय जनता पार्टी की आंख
आइए ना, आप धरातल
कांग्रेस के अलावा
से देखना चाहिए।
पे आइए, अच्छी जो अच्छाइयां हैं उसको एक्सेप्ट करिए।
भाजपा की दमनकारी नीतियों के खिलाफ कोई और नहीं लड़ रहा है।
मैं एक्सेप्ट
आप ये भूल
आप
मैंने कर लिया है,
जाइए, उत्तर प्रदेश में
पत्रकार जो है वो अपने
मगर विपक्ष की
अभी दो
आंखों पे पर्दा
भी जो लड़ाइयाँ हैं
महीना पहले
बांधे हुए हैं
उसको आप अच्छा
चुनाव हुआ है, एक
धृतराष्ट्र की तरह, तो आपको सच
बयान करिए।
भी एक भी
आप
दिखाई नहीं देगा।
घटना यहाँ पे नहीं घटित हुई है,
निष्पक्ष होकर के बयान दीजिए।
आप क्यों नहीं बोल
इसको आप भूल रहे हैं।
अगर विपक्ष जो है
रहे हैं? आपकी क्या
आप शासन
सत्ता पक्ष के
भूमिका है?
प्रशासन को चुनिए,
एक पत्रकार के
गलत कामों को उजागर कर रहा है,
आप दिल्ली की बात
रूप में आपकी क्या
शासन
कर रहे हैं,
भूमिका है?
अन्याय और संघर्ष कर रहा है, तो आपको भी उसको उजागर करना चाहिए।
अनुराग जी दिल्ली की बात करिए तो डी एम वहां मालिक होता है जिले का, ये आप भूल रहे हैं।
आप निष्पक्ष पत्रकारिता करने के लिए आप बैठा करिए, आप एक पक्षी पत्रकारिता करने के लिए ना बैठा करिए।
आप पुलिस प्रशासन के ऊपर आरोप लगा रहे हैं, आप वहां की देखिए, पता करिए, वहां का मालिक डी एम होता है जिले का, कैसे चलाना है हमको।
अगर आप एक पक्षी करेंगे तो हम आपका भी विरोध करेंगे।
आप अपने आरोप दूसरे के ऊपर मत लगाइए,
ठीक है,
नहीं नहीं, आप आप
आज जमीनी स्तर पे आप
ठीक
तो ना
मजबूती से लड़ाई लड़िए।
ठीक ठीक है। अनुराग जी क्या कह रहे हैं?
सड़कों पर हैं ना कहीं है, आप तो सिर्फ बीजेपी के प्रवक्ता बनकर के अपना बयान आपको
अनुराग जी जल्दी से अपनी बात पूरी कीजिए, दस सेकेंड है, जल्दी से।
देखिए, जहां तक धरातल की बात है,
देना है आकर के।
हाँ
उत्तर प्रदेश में चुनाव से पहले लगातार तीन साल तक अगर भारतीय जनता पार्टी भारतीय जनता पार्टी के कामों को और उनके खराब कामों को बाहर करने का काम और आंदोलित करने, चाहे वो आंदोलन का बात रहा हो, चाहे मुद्दे को उठाने का बात रहा हो, माननीय सांसद संजय सिंह जी ने सबसे ज्यादा उठाया और उसको कुचलने का काम माननीय योगी आदित्यनाथ जी ने किया और फर्जी इक्कीस मुकदमे लादे।
हाँ हाँ, थोड़ा जल्दी। हाँ हाँ, ठीक है, ठीक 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 है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, प्लीज, ठीक है।
तो धरातल पर तो हम ही काम किए। ये अलग बात है कि हमारा संगठन अभी नहीं था,
चंद्रेश चंद्रेश ठीक,
देखिए ऐसा है कि
जिसकी
चंद्रेश चंद्रेश महंगाई
देश के अंदर,
वजह से यह काम स्वीकार नहीं किया।
को लेकर के आप लोग क्यों नहीं विरोध कर रहे हैं?
हाँ सुन लीजिए, नहीं कांग्रेस लगातार
अगर आप ये कह रहे हैं कि बीजेपी विरोध करती थी तो।
अरे महंगाई उन्हीं की देन है।
सदन से लेकर सदन से बाहर तक हम लगातार विरोध कर रहे हैं।
मैंने तो आरोप कहा कि पंद्रह हजार करोड़ का आयल बांड बेच के गए हैं, बताइए कहाँ से भरेगा,
मैं तो दावे के साथ कह रहा हूं कि देश के अंदर महंगाई और बेरोजगारी जैसे
नितिन जी, नितिन जी,
कहाँ से भरेगा बताइए ना।
आरिफ भाई आ रहा हूं बस इसके
महत्वपूर्ण मुद्दों से
पंद्रह
बाद आपके पास।
ध्यान हटाने के लिए भाजपा प्रायोजित ये दंगे हैं।
हजार करोड़ का आयल बांड आपकी सरकार बेच के गई है, वह सरकार उसको भर रही है और नए काम कर रही है और सारी योजनाओं को लागू कर रही है। इस
ठीक है दिवाकर जी, ठीक है ठीक है, प्लीज,
नितिन जी, नितिन जी,
सरकार को कोई आरोप आपके पास बचा नहीं है,
ठीक
परसों परसों मैंने
न इसमें हवा
ठीक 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 ठीक
पूरे उत्तर प्रदेश में महंगाई के मुद्दों को
बिकती है, न कोयला बिकता है, न पानी बिकता है,
ठीक है ठीक है
लेकर
इसमें
ठीक है,
के जयंत
सारा
प्लीज, ठीक
चौधरी जी के निर्देश पर
पारदर्शिता है।
ठीक है ठीक है, प्लीज, ठीक ठीक।
पूरे उत्तर प्रदेश के अंदर मैंने
सब कुछ तो बेच दिया आप लोगों ने,
चंद्रेश जल्दी से दस सेकेंड,
जिलाधिकारी को
बेचने में आपने
मैं
ज्ञापन दिया है, पूरे उत्तर
रिकॉर्ड
मैं एक बात
प्रदेश
तोड़ दिया है
स्पष्ट
के अंदर हमने
भारतीय जनता
रूप से आपके मंच के
पेट्रोल
पार्टी ने।
एक एक करके प्लीज, एक एक
माध्यम से बता देना
और हम
करके प्लीज, वन बाय वन।
चाहता हूं कि देश के अंदर लगातार महंगाई और
करते ही रहेंगे इसको।
एल I C आपने बेच दिया, रेलवे आपने बेच दिया, सब कुछ तो बेच रहे हैं, कोई चीज छोड़ा है क्या?
बेरोजगारी बढ़ रही है। महंगाई और बेरोजगारी जैसे महत्वपूर्ण मुद्दे से ध्यान हटकाने के लिए भारतीय जनता पार्टी देश के अंदर सांप्रदायिक तनाव बढ़ा रही है ताकि महत्वपूर्ण विषयों से लोगों का ध्यान भटक सके।
ठीक ठीक है ठीक है ठीक है आरिफ भाई, ठीक ठीक है, प्लीज, समय कम है, समय कम है चंद्रेश भाई, बात आ गई, ठीक है, बात आ गई।
देश के अंदर जो ये दंगे हुए हैं पूर्ण रूप से भाजपा और आर एस एस प्रायोजित हैं।
आरिफ भाई क्या कह रहे थे, जल्दी से अपनी बात पूरी कीजिए, दस सेकंड है।
जी मैं ये कह रहा हूँ, देखिए महंगाई के मुद्दे पर राष्ट्रीय लोकदल आज भी सड़कों पर है। परसों मैंने उत्तर प्रदेश के अंदर पूरे उत्तर प्रदेश में डी एम के माध्यम से मैंने महामहिम राज्यपाल जी को हम लोगों ने ज्ञापन सौंपा है राष्ट्रीय लोकदल के माननीय जयंत चौधरी जी के निर्देश पर, और हम लोग व्यापक आंदोलन उत्तर प्रदेश का एक दिन लखनऊ की सड़कों पर महंगाई को लेकर के हम लोग करने जा रहे हैं।
हाँ हम्म हम्म
पवन जी को नहीं दिखाई दे रहा है कि राष्ट्रीय लोकदल संघर्ष करता है या और भी पार्टियां संघर्ष करती है।
ठीक है, हम्म
विपक्ष की अच्छी बात को भी पत्रकार महोदय को बताना चाहिए कि हाँ भाई, कम से कम विपक्ष भी संघर्ष कर रहा है, मेहनत कर रहा है, सारी चीज कर रहा है। एक पक्षी भारतीय जनता पार्टी की आवाज को उठाना कि खाली भारतीय जनता पार्टी सत्ता में आ गई तो वही खाली मेहनत कर रही है, बाकी और पवन जी को कुछ नहीं दिखाई दे रहा है।
सरकार के अच्छे कामों के पूरी भारत की जनता और उत्तर प्रदेश की जनता बम बम बोल रही है, बम बम बोल रही
निष्पक्ष
क्या करेंगे?
है, जनता खुश है, जनता खुश है।
पत्रकारों को भी तो डरा के रखते हैं ये शासन में।
आपके पास समर्थन नहीं है, विरोध की ताकत नहीं है,
अभी तस्वीरें आई थी अमर उजाला के पत्रकारों के साथ
अरे आप तो
कोई भी आपको
इन्होंने क्या किया है।
समर्थन कर रहे हैं, हम
नीतियों को मानने वाला नहीं है,
पत्रकार भी
आप तो भारतीय जनता
आपके
डरा हुआ है
पार्टी का
साथ कोई नहीं है,
आपसे,
समर्थन कर रहे हैं।
आपकी आवाज
पवन जी
पत्रकार भी डरा हुआ है
फर्जी है, कोई दम
पवन जी
आपसे।
नहीं है आपके आवाज में।
निष्पक्षता का निष्पक्षता
महंगाई तो आपकी काम,
पत्रकारों के का भी शोषण आप
की आप जो है प्रशंसा
मैंने तो कहा पंद्रह
करते हैं।
करते हुए बहुत सम्मान
हजार करोड़ का आयल बांड आप
अमर उजाला के
मिलेगा आपको।
बेच के गए, बताइए
लोगों को किस
आप
ना किस लिए बेच के गए थे,
तरीके से थाने में बैठा करके
भाई सोचा कि एक पार्टी के पक्ष में अगर आप बात
किस लिए बेच के गए
पत्रकारों
करेंगे
पंद्रह हजार
को पीटा गया,
ठीक है,
करोड़ का
तो ये
प्लीज
जवाब दे
में
ठीक है
दीजिए ना।
नहीं करना चाहिए
बलिया
ठीक है
पाबंदी।
में पेपर लीक के मामले में पत्रकारों के साथ किस
उसी को सरकार भर रही है, कर्जे भर रही है
पत्रकारिता की गरिमा पर
तरीके का दुर्व्यवहार आप लोगों
और अपनी काम आगे
ध्यान में रखिए, उस हिसाब से
ने किया,
आगे जितनी
डिबेट और बैठ करके
नमक रोटी
सुविधाएं हैं,
बोलना चाहिए।
खिलाने वाले मिर्जापुर में
कोई गरीब नहीं है, सबको आवास दे
ठीक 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 है
खबर दिखाने वाले
दिया, सबको
ठीक है ठीक है,
के ऊपर
भोजन दे दिया
समय कम है, समय कम है,
मुकदमे लादने के काम किए आप लोग।
और कोरोना जैसे महामारी को दूर भगा दिया।
तो पत्रकार तो डरा हुआ है, पत्रकार कहाँ से आवाज उठाएगा इनके खिलाफ?
ठीक है ठीक है, समय कम है, समय कम है। आप सभी मेहमानों का बहुत बहुत धन्यवाद इस मुद्दे पर जुड़ने के लिए और अपना अपना पक्ष रखने के लिए। तो उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ उत्तर प्रदेश को अलर्ट पे रखते हुए, अधिकारियों को चेताते हुए ये निर्देश दे चुके हैं कि सभी अधिकारी पेट्रोलिंग करें, धर्मगुरुओं से मुलाकात करें, ताकि दिल्ली जैसे जो मामले लगातार अलग अलग प्रदेशों से होते हुए उत्तर प्रदेश में आ रहे थे वो उत्तर प्रदेश में बड़े ना हो, उत्तर प्रदेश में सौहार्द बना रहे, एक दूसरे के प्रति जो मेल मिलाप है, जो प्यार मोहब्बत है वो बनी रहे, क्योंकि उत्तर प्रदेश में कहीं ना कहीं बीजेपी पूरी तरह से फुल प्रूफ तैयार हो चुकी है। फिलहाल आज की डिबेट में इतना ही, मुझे दीजिए अनुमति, नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।